पुरभात बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उमीद है, आप सभी खुश होगे और स्वस्त हूंगे वीडियो कोईए और अपना काम भी पूरा कर रहे होंगे, तो बच्चों, रोज वीडियो कोईए, अपना काम पूरा करें और परिशा के लिए अभ्यास भी करें तो बचो चलिए हम आज का वीडियो सुन करते हैं उससे पहले एक बर फिर आप सभी का कख्षा दो हिंदी में स्वागत है अगर आपने करका वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा कल के वीडियो में हम कर रहे थे हमारी हिंदी पाथ है पुसकर खुल उस जंगल से लक्डियां काटकर लाते थे लक्डियां बेचकर जो पैसे मिलते थे उनसे ही उनका गुजारा होता था तो बचो जो रशीत का परिवार है वह गरीब था और उनका गुजारा सर्फ जंगल से लाई गए लक्डियों को बेचकर होता था और गुजारा या नही जो खर्चे हैं इसके लिए जो भी हम कमाते हैं जिस तरह से उसे चलाते हैं उसे गुजारा कहते हैं तो यहां पर इनके परिवार का गुजारा जो लख्डियां उनके पिता जी बलाते थे जंगल से उनको बेच कर होता था अब दूसरे अलुषेद में आपने देखा कि एक दिन रशीद के पिता के तव्यत ठीक नहीं थी रशीद ने कहा अब आज मैं लख्डियां काट लाता हूं तो दूसरे अलुषेद में हमने देखा कि एक ही आदमी था जो घरक में कमाने वाला था और वो आदमी अगर बिमार तो इनके घर में शायद एक दिन चूलहा भी ना जगे तो यहां पर क्योंकि इनकी इंकम कम थी जो भी पैसे एक दिन में लख्डिया बेच कर मिलते हैं उनका एक दिन का गुजारा होता था अब दूसरे दिन फिर जंगल में जाएंगे लख्डिया लाएंगे बेचेंगे यह जो बरिवार है ताकी गरीब है इसका गुजारा सिर्फ लख्डियों से ही होता था तो इनको रोज बाहर जाना पड़ता था यानी जंगल में जाना पड़ता था लख्डिया लाना पड़ता था फिर बेच करके घर खर्च के लिए पैसे लाने पाते हैं और पता जी को या बापा कहते हैं उसी तरह से रशीद अपने पता जी को अब्बु कहता था और उसके बाद वह बोला अब्बु आज मैं जंगल जाता हूं और लकडिया काट कर लाता हूं अब देखते हैं आगे क्या हुआ अगले अनिशेद में बच्चो अब्बु बोले न किसी की कही हुई बात को उसी के शब्दों में लिखते हैं तो हम डबल इंगॉर्टिट कॉमा के बीच में पूरी बात को रखते हैं तो यहां पर भी कुछ बात है जो बाप बेटे में चल रही है जो भी यहां पर बादचित संवाज चल रहा है वह इंगॉर्टिट कॉमा म अबू क्या बोले उस बात को हम ठीक उनी के शब्दों में यहां दिख रही है इसलिए हम से इन्वर्टेट कॉमा पहले पहले अबू ने जो बोला उसको हुने अलग किया यहां एक तरफ किया हमने क्योंकि वाकय का भाग नहीं है तो आगे का बात कि जो पिता जी दौरा बोला गया वो हम दिखेंगे नहीं नपे बड़ी की मात्रा नहीं भापे बी की मात्रा बे तवपे आ की मात्रा ता नहीं बेटा फिर उसके बाद वो रुके उन्होंने सांस लिया और उसके बाद फिर बोला अभी अभापे बड़ी की अभी तुम अभी तुम छोटे, तुम लोगे हम उब दो चोटे होया. में अभी तुम में तुम मु संहीत करऊ, natural deform品 तुम हर मगना धो भुख पने नहीं हुखिशत में उश्पा जो यहां पर लिखया है. जो अब्बू ने बोला उनकी बात और उन्ही के शब्दों में हमने लिखा है इसलिए हमने यहां पे पूरी बात को double inverted comma के अंदर रखा है जिस तरह से अब्बू ने बात को कही थी उन्ही के शब्दों में हमने यहां लिखा है इसलिए इस पूरी बात को उन्हें डबल इंवर्टिट कौमा के अदर रखा रहा है। उसके बाद अबू के अबू ने इतना कहा और इतना कहने के बाद रशीद ने क्या कहा। अब रशीद की बात ने कहा तो कौमा से हम अलग करेंगे। उसके बाद जो रशी ने कहा इसके बाद हम आपे लिख रहे हैं रशीद ने कहा अभबू आधा व व दे बड़े की मात्रा अभबू पॉमा रशीद ने कहा अभबू फ़मा नादं मैं इक्स्ट्रमेशन अब्बू आप फिक्र तोब भे छोटी की मातरा फिक्र आप फिक्र नवे आपी मातरा ना करे आप फिक्र ना करे अब्बू आप फिक्र ना करे ingredient आप फिक्र न कौपे बड़ी की मात्रा फिजी ए आप फिक्र न कीजिए उसके बाद हम लिखेंगे अब मैं बड़ा हो गया हो अब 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 म पे एकी मात्रा मैं बड़ा बड़ा हो गया हो अब मैं बड़ा हो गया हूँ तो रशीद ने कहा अब मैं बड़ा हो गया हूँ तो यहां पे दो लोगों की बीच में बात्ची चल रही है अब्बू और रशीद जो लोग है वो हैं अब्बू और रशीद दोनों आपस में बाते कर रहे हैं रशीद जंगल जाने की बात कर रहा है, अबू से मना कर रही है, क्या कारण बता रहे है, अबू बता रहे है कि अभी तुम छोटे हो, इसलिए बहुत से जाने को मना करें लेकिन वही रशीदूर की बात को अलग करते हुए कहता है कि नहीं अब मैं बढ़ा हो गया हूँ और जाने की बात करता है, तो यहाँ पर दो लोगों की बात के बात के महां हम पे रखता है, जैसे कि अबू, आप फिक्र ना कीजिए, अब मैं बड़ा हो गया हूँ, क्यों ना फिक्र कीजिए, क्योंकि अब मैं बड़ा हो गया हूँ, मैं जंगर जा सकता हूँ, और वहां से लगनियां काटकर ला सकता हूँ, फिर अबू ने बताई, फिर रशीद ने अबू को बताया, कि इसी के शब्दों में बोला गया स्लेंगों इसको भी double inverted कॉमा में रखा दिए उसके अलावा बच्चों इहां में आप देख सकते हैं अभू एक शब्द है जिसे आप हटीन शब्द है जिसे आप देख करके अभ्यास कर सकते हैं अब आथा गौ और गौ पे बड़े होती मात् हाँ प्ट्र अब बच्चों यहां पर आप देख सकते हैं तीन शब्द हमें रिखा है जिसमेंसे पहला शब्द है अभू अभू शब्द का प्रयोग उन्हें पिताजी के लिए किया है यानि पिताजी का मतलब अभू होता है हम पिताजी को अभू भी कहते हैं तो यह एक बेक्ति के लिए इस शब्द का प्रयोग किया गया है, इसलिए अबू संध्या शब्द है, उसके बाद रशी भी लड़के का नाम है। ये दोलों आपके संध्या शब्द यानि चिंता करना . यहां एक ख्रिया शब्द है। फिक्षिडर्स शब्द से हमें कुछ काम होने का पता चाटा इसलिए en प्रिया शब्दSe कि हूँ नों अधरा भिया और सन्ध्या लिखा और इस तरह से इस पेरग्राफ में हमने देखा कि कब हम Doll Alz तो भी किसी के द्वारा कही कई बात को ठीक उसी के शब्दों में हम लिखते हैं, तो यहां पे बचों, अब क्योंकि पिताजी बिमार थे, पैसे आने जबनी थे घर में, क्योंकि अगर कोई नहीं जाता जंगल, तो इनका खर्च नहीं चलता, या इनका गुजर्बसर नहीं ह पाता, इसने रशीद पिताजी को समझाता है, और कहता है, पिताजी, अब मैं बड़ा हो गया हूँ, मैं जंगल जाकर के लकड़िया लाता हूँ, चलिए देखते हैं फिर क्या होता है, अब जो रशीद है, वह जंगल जाता है, रशीद लोही की कुलहारी उठाकर चल दिय तो यहां पर आज रशीद जब जा रहा था तो यह भी इसलिए जा रहा था तो बच्चो जैसा कि हमने देखा इस सनुछेद में जो अब्बु है रशीद को मना करते हैं कि तुम अभी छोटे हो तुम लकड़ी रेने नहीं जाओगे लेकिन जो रशीद है अब्बु को समझा चाहते हुए कहता है कि अब मैं बड़ा हो गया हूँ मैं जंगल जाओंगा और लकड़िया ने करके आऊँगा तो बच्चो यहां पर हमने देखा कि किस तरह से जो रशीद है अपने जिम्मेदारी समझते हुए अपने पिता जी को समझाने की कोशिश करता है कि अब मैं ब पहले भी बताया कि जो रशीद है उसका परिवार गरीब था और वो लोग पूरी तरह से लकडियों पर ही निर्फर करते थे जो रोज उसके पिताजी काट कर लाते थे और उसके बाद उन्हें बेचकर जो पैसे आते थे उसी से उनका घर चलता था इसलिए रशीद को पता थ कि उसे लकडियां देने जंगल जाना जरुदी है वह अपने पिताजी को समझाता है और अपने जिम्हदारी समझते वे अपने पिताजी की लकडियां काटने जंगल जाता है तो चलिए अगले अनुछेद में पढ़ते हैं तो बच्चों इस तरह से आपने देखा एक होते हमेशा छोटे ही होते हैं इसलिए जो अबु है वो रशीत की फिक्र करते हुए के मेंी सुप॥ तुम अभी चोटे हो तूम लकडिया लेडे जंगल नहीं जाओके क्योंकि और जिङल जानुदी है पिताजी को लगा होगा अबुको लगा होगा कि रशित जंकल में जा लेकिन वहीं जो रशीर था वो भी अपनी जिम्यदारी समझ रहा था कि अगर एक दिन वह या उसके पिता जी लखड़िया नहीं नहीं जाएंगे तो उनके घर में चूला नहीं चलेगा तो इसलिए अपने पिता जी को समझाते हुए रशीर जंगल जाता है और वहां से लख अब मैं बड़ा हो गया हुँ तो अब ने पिता जी को समझाते हुए कहा कि आप मेरी फिक्र मत करिये कीचिए मैं बड़ा हो गया हुँ मैं जंगल जाओंगा और वहां से लखड़िया लेकर आऊंगा और दूसरी तरफ बच्चों यहां पे जो फिक्र है फिक्र यानि चिन चिन्ता यहां पे पिता जी को यानि अब्बू को रशीद के चिन्ता हो रही थी क्योंकि जंगल में अनेक प्रकार के जंगली जानवर होते हैं और भी कई सारी परिशानिया जंगल में उससे पढ़ सकती थी क्योंकि आस तक वो कभी जंगल में गया नहीं था इसले वो फिक लोहे की कुल्हाडी उठाकर चल देता है आप सभी को मालू है लगडी काटने के लिए कुल्हाडी के जरूरत पड़ती है और वह कुल्हाडी लेता है और जंगल के तरफ चल देता है वह एक हरे भरे पेड के पास पहुचा पर चुब हरा भरा पेड यानि कि फल देने वाला जिसमें हरी-हरी पतिया हो, पतियों से भरा हो, छाया देने वाला पेड, उसे हम हरा-भरा पेड कहते हैं, तो यहां पे वह एक हरे-भरे पेड के पास पहुंचा, उसने पेड काटने के लिए, जैसे ही कुलहाडी उठाई, उसे रोने की आवाज सुनाई दे, तो बच्छो, अब जो रशीद है, वह जंगल पहुँच चुका था, जंगल में जाकरके, वो गया ही था लखनिया काटने, इसलिए उसने एक हरा-भरा पेड ढूंडा, और पेड के को काटने के लिए, उसने अपना हाथ उठाए, यानि कुलहाडी उठाई, और जैसे ही उसने कुलहाडी न दिया, उसने अपनी चारों तरफ देखा, लेकिन उसे कहीं कोई दिखाई नहीं दिया, रशीद ने दुबारा कुलहाडी उठाई, तो फिर किसी के रोने की आवाज आए, और रशीद डर गया, जब एक बार हुआ, उसने देखा और फिर अपने काम में लगया, लेकिन तो दुबारा जब उसने कुलाड़ी उठाई, फिर बुरॉणने की आवाज था। तो रशीद डर गया। क्योंक्य बच्चो बच्या ही था। उसे ऐसा कोई अनुभाव नहीं था। उसने दुबारा आवाज सुनी तो वह डर गया। रशीद जर गया वहाँ पर वहाँ कुई नहीं था उसने फिर चारो तरफ दिखा होगा उसे वहाँ पर कुई नहीं दिखाए दिया तो बच्चों इस तरह से सबसे पहले तो रशीद जंगल गया और जंगल में जाकर के उसने एक हरा भरा पेड ढूला हरा भरा का मतला मैंने आपको बताया कि एसा पेड जिसमें खुब भरे भरे पत्ते हो यानि कि पैड फल देने वादा होarnya पत्तियां हो और एकडम चायादार पेड को उसे हम हरे भरा कहते हैं अब उस पेड को गुल्हाडी उठाई तो उसे रोले की आवास सुनाए पहले Pvd align देखा जब us vrome ने रिखा दिया तो से ध्यान ना를 पीर जब ऑप पर झिय गया अऔर येप्व्र आज अनुशित में पढ़ए पड़ लीचेगा और पड़कर ये एक बार करते वीडियो रहेगे तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन मंगल में हो।